नमस्ते मैं विनीता आपका मेरे यूट्यूब चैनल इस्टिच विद विनीता में स्वागत करती हूँ आज मैं आपके लिए राउंड बैल्ड बलाउज की इस्टिचिंग का वीडियो लेकर आई हूँ आए वीडियो सुरू करते हैं पिछली वीडियो मैंने आपको इसकी कटिंग बताई थी आज मैं आपको इसकी स्टिचिंग बताऊंगी इस्टेप बाई स्टेप तो प्लीज वीडियो को इस्किप ना करें और लाश तक जरूर देखें सबसे पहले हम मेन फैब्रिक को सीधा रखते हुए लाइनिंग के फैब्रिक को उल्टा रखेंगे और नेक पे स्टिच करके इसको हम उल्टी साहिट प्लट लेंगे और फिर चारो तरब से हम इसको पैक कर लेंगे सेम दोनों पार्ट में ऐसा ही करना है और बेल्ट को हमें जैसा है बस वैसा ही मेन फैब्रिक को उल्टा रखते हुए और लाइनिंग के फैब्रिक को भी उल्टा रखते हुए चारो तरब से इस्टिच करके पैक कर लेंगे देखे मैंने नेक पे सिलाई लगा ली है अब हम इसको एक्ष्ट्रा कपड़े को कट करके निकाल देंगे और इसमें चोड़े-चोड़े कट लगा देंगे इसको उल्टी तरफ पलट लेंगे इसे प्रेस की हेल्प से अच्छे से सेट कर लेंगे और चारो साइड से इसे पैक कर लेंगे देखें मैंने चारों तरब से इसको पैक कर लिया है इस तरह मैंने दूसरे पाट को भी कर लिया है और बैल्ट को भी मैंने स्टिच कर लिया है अब हम टक्स लगाएंगे जितने भी टक्स के निसान है इन सब को पकड़ के हम टक्स लगा लेंगे दोनों पाट में ऐसे एटेज करेंगे गोल्डन पाइपिंग देखिए अब हम बाइपिंग बनाएंगे इसके ए मैंने 10 सवा इंच चॉड़ी है प्रटी कट कर लिया अब इसमें डॉली डाल के हम पाइपिंग बनाएँगे हमोरी पाइपिं मत्स के तयार हो गई है अशी तरह मैंने पहले से हैं पाइपिंग करके रखे हुए अब इसको कैल। कि एकside मैंने नक पर piping अटेज कर दिया है अब इसी तरह हम दूसरे पाइपिंग के दिया है देखे मैंने दोरों पार्ट में पापी नेटेश कर दिया है अब हम अब सको इस्टिच करेंगे विल्कुल से पकड़ते हुए हम इस्टिच करने अगर आप बिनर्स हैं तो सबसे पहले आप चैंटर में एक स्लाई चला ले उसके बाद आप इसको ऐसे पकड़के जो निशान इसी तरह वां बार्टी की दो टक्स भी लगा लेंगे इसारे में और अच्छा पफ बना है कि डिकिते我们 देखें फोतको कम्प्रीट कर दिया कर दिया हमारा पफ कितना अच्छा बना है पहने ये राउंड कि लाउउज बहुत टीए अच्छा इसका फिलिटिंग आता है इस के बाद हम इसको आठेज करेंगे इसको ओनों के फेस को एक दुसरे के सामने रखते हुए ऐसे और एक जो के इकक्ष्टर हम अभी कट करेंगे वेल्ट उसको हम उल्टी तरफ रखेंगे ताकि हमारी स्लाइच्छ जाएगी埃व आफ करते हैं इतना नहँंकर से这么 विटिंग की चिलाई है उस सबसे हमें पकड़ना है और एक लायनिंग के फैबरिक को और हमने कट किया यह पैल्ट के साइज कहीं इसको इसको फूल्टी साइज से जैसा में वीडियो में दिखा रही हूं ऐसा पकड़ते हुए हमें इस्टिच लगाना है अगर आप एक सब प कुम हो जाएगा ऐसे हमें स्टिच करना है कि मैंने स्टिच लगा लिए इसके उपर हम डबल स्टिच कर लेंगे और इसको सीधा कर लेंगे देखिए दोनों साइड से हमारी स्लाई छुप गई है आप चाहे तो इस पर टॉप की स्टिच लगा सकती है या इसे ऐसे भी रहने अधर से एकस्टर कपड़े को कट करके निकाल देंगे कर लिया है और नुनों साइड से हिसे लीकशने किया इसको बाद में हम एक पडे को होल्ड कर देंगे इससी थार हम दूसरे पाथ को भी तयार कर लेंगे अब हम हुक और आई की पट्टी अटेज करेंगे, लेफ्ट पार्ट में हम आई की पट्टी अटेज करेंगे और राइट पार्ट में हम हुक की पट्टी अटेज करेंगे, इसके लिए मैंने तीन इंच चौड़ी पट्टी कट कर ली है, इसको हम लेफ्ट पार्ट उल्टी स में रखते हुए आफ इंच का मर्जिन लेते हुए जो हमने हाफ इंच आई वोग के लिए छोड़ा था हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगाएंगे और उसको राइट साइड में कलट लेंगे हम सीधी जाइट में एक बार ऐसे फोल्ड करेंगे फिर एक बार ऐसे फोल्ड करते हुए हम टॉप श्टिस चला लेंगे एक्स्ट्रा कपड़े को हम कट कर लेंगे और इसको अंदर की तरफ हम फोल्ड कर लेंगे अब आप इसमें अपना बैक पार्ट अटेज कर लें और आपका राउंड बेल्ड वाला बलाउज बनकर तयार हो गया है पहनने के बाद इसकी फिटिंग बहुत ही अच्छी आती है इसलिए जरूर से आप प्राय करें और मुझे कमेंट करें कि आपको कैसा लगा आई होप आ लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और बेल के आइकन को जरूर प्रस कर लें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहरे आपके पास आ जाए थैंक्स पर वाचिंग